Hello students, good morning. कुछ किए बिना यूँ ही जय जयकार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं कि सुबह के आठ बजे आप पढ़ते हैं हर दिन class10 की मैथमेटिक्स एनसीईआरटी पैटर्न पे आधारित, जो कि लगभग सबके लिए महत्वपूर्ण होता है। आप कहीं से भी हैं, किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं। और बहुत से छात्र हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। अभी अभी शशि तिवारी जी जुड़ चुके हैं, अर्पणा, प्रियंका सिंह, अनुपम चतुर्वेदी, सुधांशु, शशि, शैलजा मिश्रा, आकृति, पंकज, रमन, सुधीर, बहुत से बच्चे आ गए हैं। चलिए ठीक है, मैं सभी का नाम नहीं ले सकता हूँ, माफ़ी चाहता हूँ। आगे बढ़ता हूँ लेकर के आपका पाठ्यक्रम क्या है। कह रहा कि दो संख्याओं के वर्गों का अंतर 180 है। यदि छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या का आठ गुना है तो दोनों संख्याएँ ज्ञात कीजिए। बहुत ही आसान है, एक बार सवाल समझना है। क्या क्या कह रहा है देख लो ध्यान से। कह रहा कि दो संख्याओं के वर्ग का जो अंतर है 180 है, तो बच्चा वर्ग मतलब जानते हो होल स्क्वायर, ठीक है। अंतर मतलब होता है घटाना, यानी दो संख्याएँ हैं जिनका होल स्क्वायर करके अगर हम घटाते हैं तो 180 आता है। और इसमें एक कंडीशन और भी कह रहा है कि छोटी संख्या का जो वर्ग है वो बड़ी संख्या का आठ गुना है, तो आप दोनों संख्याएँ ज्ञात कीजिए। तो आप दोनों संख्याएँ ज्ञात कीजिए। बात समझ में आ गई ना? चलो बच्चा फिर हम मान लेंगे। क्या क्या मानोगे? फटाफट आप मान लो। चलो मान लो, क्या मानोगे? माना। देखो यहाँ पे एक बात आपको और समझना है। वो क्या समझना है भाई साहब, कि यहाँ पे कह रहा है कि दो संख्याओं के जो वर्गों का अंतर वो तो 180 है, लेकिन छोटी संख्या का जो वर्ग है वो बड़ी संख्या का आठ गुना है। तो पहले कौन सी संख्या हम मानेंगे, पहले ये बताओ। छोटी संख्या का वर्ग बड़ी का आठ गुना है, तो भाई जिस पे सब डिपेंड है आप उसको मानोगे बच्चा। हाँ तो लिखो, माना बड़ी संख्या बराबर यक्स। क्यों? क्योंकि सब कुछ बड़ी संख्या पे डिपेंड है, ठीक है। सुशी जी मैं देख पा रहा हूं आपका कमेंट, इंडियन गेमर, ठीक है, कोई बात नहीं बच्चा। तो क्या करोगे अब, छोटी संख्या, या फिर ऐसे लिख लो नीचे, वैसे ही लिख लो बिना अब तब लगाए वैसे ही लिख लो, छोटी संख्या बराबर। देखो छोटी संख्या क्या होगी, हम दोनों को अलग अलग मानेंगे। क्या मानेंगे बच्चा? कुछ भी मान लो, इसको वाई मान लो, दूसरे दोनों अलग अलग चर होने चाहिए। इतना क्लियर है ना बेटा? ठीक है। दो संख्याओं के वर्गों का अंतर 180 है। वो संख्याएं मैंने मान लिया कि पहली एक्स है दूसरी वाई है। आगे कहता है कि छोटी का जो वर्ग है वो बड़ी का आठ गुना है, तो लिख लो छोटी का वर्ग जो है वो बड़ी का आठ गुना है। लिख लो प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार छोटी का वर्ग यानी वाई का वर्ग बराबर बड़ी का आठ गुना, बड़ी एक्स है तो ये हो जाएगा आठ एक्स। इतना क्लियर है ना भाई?
रिशु साहनी, देख पा रहा हूं मैं आपका कमेंट बेटा, ठीक है, बहुत अच्छे, पढ़ते रहिए, बस टेंशन मत लीजिए। इतना आया ना समझ में? आशीष कुमार, राहुल कुमार यादव, ठीक है, बहुत अच्छे। चलिए ये हो गया। आगे का कहता है, कह रहा है दोनों संख्याएं ज्ञात कीजिए। भैया दोनों संख्याएं हम ज्ञात कर लेंगे, ठीक है, इतना लिख लिए। अब साइड में आप लिखो, इधर साइड में चाहे तो लिखो पुनः प्रश्नानुसार। एक बार तो मैंने प्रश्नानुसार कर लिया, आ, या फिर हाँ जाने दो, पुनः प्रश्नानुसार लिख लो, ऐसे ज्यादा अच्छा रहेगा। लिखो पुनः प्रश्नानुसार, पुनः प्रश्नानुसार। देखो क्या कहता था कि छोटी का वर्ग जो है दो संख्याओं के वर्गों का अंतर 180 है। तो भैया दो संख्याएं यक्स और वाई है, तो यक्स का स्क्वायर और माइनस वाई का स्क्वायर इक्वल कितना है बेटा, 180 है बच्चा, ठीक है। तो इसको करो तो इतना पहले ये लो, वाई का स्क्वायर बराबर कितना है, 180 है। ऐसा कह रहा था। दो बार प्रश्नानुसार मैंने किया, चूंकि इसमें दो कंडीशन थी। एक कंडीशन तो थी कि दोनों संख्याओं का वर्गों का अंतर 180 है, दूसरी कंडीशन थी कि छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या का 8 गुना है। तो मैंने दोनों कंडीशन फॉलो किया, पहली यहाँ, दूसरी कंडीशन यहाँ, यानी सेकेंड कंडीशन के अकॉर्डिंग। यक्स का स्क्वायर माइनस, आप देखो y का स्क्वायर यहाँ मान आया ना, चाहे तो इसको समीकरण एक बना दो, यहाँ पे आप ब्रैकेट में लिख देना, ब्रैकेट में लिख दो समीकरण एक से, समीकरण एक से y स्क्वायर का मान रखने पर, समीकरण एक से y स्क्वायर का मान रखने पर, ला के मान इसमें ढकेल दिया, y स्क्वायर की जगह आठ एक्स लिख दिया, चूंकि यहाँ पे देखो इसकी जगह आठ एक्स था, था ना भैया। आनंद राज, आशीष जी मैं देख पा रहा हूँ आपको, ठीक है। चलो बच्चा, तो ये यक्स का स्क्वायर माइनस आठ एक्स और माइनस का एक सौ अस्सी इक्वल जीरो, ये बन गया आपका द्विघात समीकरण बन गया। द्विघात समीकरण हल करना आप सबको बहुत अच्छे से आता बेटा, सबको आता है, कोई दिक्कत नहीं है। गुणा करने पर 180 आए, घटाने पर 8 आए, चलो बता दो क्या होगा। गुणा करने पर 180 आए, घटाने पर 8 आए, हम सबको पता है बहुत अच्छे से, नहीं पता होगा तो बता देना क्योंकि आप टेंथ में काफ़ी माहिर हो चुके हो। 18 का अगर 10 में गुणा करोगे बेटा तो 18 दहमा 180 होगा ना, होगा ना भैया। 18 का 10 में करोगे 180 होगा, 18 से 10 घटाओगे तो 8 आ जाएगा, यानी हम 8 की जगह पे 18 माइनस दस लिख सकते हैं, 8 की जगह पे 18 माइनस दस लिख सकते हैं, इंटू एक्स माइनस एक सौ अस्सी बराबर जीरो। देखो कमेंट में इसमें देख रहा हूँ छोटे फ़ोन में, इसलिए कुछ लोग के कमेंट हाइड हो रहे हैं, वो नाराज़ नहीं होंगे, हाँ ठीक ना। गुणा कर लो इनको, यक्स का स्क्वायर माइनस अठारह का यक्स में करोगे बाबू तो अठारह यक्स, पहले माइनस है कोष्ठक खुलेगा तो चिन्ह प्लस हो जाएगा, दस का यक्स में करोगे तो दस यक्स माइनस का एक सौ अस्सी बराबर जीरो। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है। प्रांजल चतुर्वेदी जी, मैं देख पा रहा हूँ आपका कमेंट बच्चा। ये क्लास सुबह आठ बजे से हर दिन लाइव होती है, याद रखिए। चैनल सब्सक्राइब करके रखिए और बेल आइकन ऑन करके रखिए, देखना नहीं भूलना। हम लोग काफ़ी करीब पहुंच चुके हैं आंसर के। अब इधर साइड देखो क्या कहता है। हाँ, क्या कहता क्या है, मैं कॉमन ले लो, वहां के बाद यहाँ ऊपर देखो कॉमन लो, यहाँ पे, यहाँ दिख रहा है ना, नहीं दिख रहा, मैंने काफ़ी आगे लिख दिया है। यहाँ से यहाँ चलो कॉमन लेते हैं, तो यक्स कॉमन ले लोगे बच्चा इसमें, तो यक्स माइनस अठारह बचेगा। इसमें पूरे में आप धन दस कॉमन लोगे तो यक्स माइनस अठारह इसमें भी बचेगा बराबर जीरो। आपको पता है कि जो दो बार कॉमन वाला होता है उसे एक बार लिखते हैं, और जो मैंने दोनों में कॉमन लिया था उनको जोड़ करके एक बार लिखते हैं। यहाँ से यक्स की वैल्यू निकालोगे तो अठारह माइनस दस आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि एक बार इसको जीरो के बराबर करोगे तो अठारह आएगा, इसको जीरो के बराबर करोगे माइनस दस आएगा। अब मुझे ये बताओ, मैंने बड़ी संख्या यक्स माना था ना बच्चा, बड़ी संख्या यक्स माना था ना बाबू, छोटी संख्या वाई माना था ना। अगर मैं बड़ी संख्या माइनस दस ले लूं तो ये बताओ क्या ऐसा संभव है? नहीं ना। हम ऋणात्मक मान को अक्सर छोड़ देते हैं, धनात्मक मान ही लेते हैं, ठीक है। तो ऐसा संभव नहीं है। आप क्या करोगे, लिखो लिखो जल्दी लिखो फटाफट। आता है बड़ी संख्या यक्स बराबर अठारह, छोटी संख्या, छोटी संख्या को बच्चा हम y क्या माने थे आपको पता है? Y स्क्वायर बराबर आठ एक्स माने थे ना भाई। एक्स में यही तो रिलेशन था छोटी वाली संख्या में ना, यही तो रिलेशन था ना बच्चा। तो क्या करोगे, y का स्क्वायर इक्वल आठ गुणा एक्स का मान अठारह। इतना आ रहा ना समझ में? नीचे कम जगह है, अब मैं नहीं लिख सकता हूँ, यहाँ पे नीचे ओवर हो रहा है, मैं ऊपर लिखूंगा मिटा के। चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है पंकज जी, बिल्कुल नो प्रॉब्लम, हम ऊपर लिख देंगे, ठीक है। अब ध्यान दो आगे क्या क्या होने वाला है। इधर साइड समझो, जिन बच्चों के नाम नहीं लिए जा रहे ना वो आठ बजे लाइव आए।
ये वाई स्क्वायर बराबर अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस ना भाई, अठारह का गुणा करोगे आठ में तो वन फोर्टी फोर होगा। बच्चा आपको पता है इधर से स्क्वायर हटाओगे तो इधर अंडर रूट हो जाएगा, ये तो आप सबको पता है। हाँ, या फिर दोनों तरफ का वर्गमूल कर लो, ऐसा भी कह सकते हो आप लोग। दोनों पक्षों का ये लो वर्गमूल करने पर, या फिर इधर से स्क्वायर हटाओगे तो आएगा, ये आपको पता होगा। बारह बराबर एक सौ चौवालीस आ गया ना, वर्गमूल करना तो आता है। रिशु साहनी बिल्कुल गुड। यानी हमारी जो छोटी संख्या थी वो यक्स थी, सॉरी हाँ यक्स बराबर अठारह थी, बड़ी संख्या बारह थी। तो बच्चा देखो जो ये कह रहे थे वो सही है कि नहीं सही है, सही है कि नहीं सही है? देखो क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ लो, हम इसको वेरीफाई कर देते हैं। कह रहा था कि दो संख्याओं के वर्गों का अंतर 180 है, छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या का आठ गुना है, तो दोनों संख्याएँ ज्ञात कीजिए। तो दो संख्याओं का आप इसको चाहो तो कर लो, वर्गों का अंतर 180 आएगा, करके देखो मुझे बताना। 18 का होल स्क्वायर करो बच्चा, माइनस बारह का होल स्क्वायर करो, बराबर 180 आता है कि नहीं मुझे बताना करके, ठीक है। अरे आपको पता है अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस होता है कि नहीं होता है? अरे आठ अठाई चौंसठ, आठ एक कम आठ चार बारह, अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस, हाँ फिर चौदह, अठारह कम अठारह, अठारह चौदह, अठारह चौदह कितना होगा भाई? अठारह दस अट्ठाईस, अट्ठाईस चार बत्तीस, तीन सौ चौबीस होगा। तीन सौ चौबीस होगा माइनस एक सौ चौवालीस, घटा लो बच्चा एक सौ अस्सी आएगा, घटा लो आएगा, ठीक आया ना समझ में भाई? इंडियन गेमर थोड़ा टाइम दोगे तब आएगा। ऋषिकेश सोनेवाल, डिम्पल सिंह, बिल्कुल आएगा, सब आएगा, कंप्लीटली आएगा, कोई टेंशन नहीं है। ये आपको नहीं करना था, ये मैंने आपको वेरीफाई करके दिखाया, आपको एग्जाम में ये चीज़ नहीं करना है। एग्जाम में आपको सिर्फ यहीं तक आंसर ले आना है बस, ठीक है भाई। इंडियन गेमर, वैसे तो आप गेम में ज़्यादा दिमाग लगाते हो, मुसीबत ये है क्योंकि नाम ही आपका इंडियन गेमर है, तो मैं आपसे कैसे उम्मीद करूं कि आपको समझ में आएगा, बताइए। पढ़ाई में भी दिमाग लगाओ ना बेटा, अभी पढ़ने लिखने का टाइम है भैया, ठीक है, अभी पढ़ने लिखने का टाइम है। पबजी तो सरकार ने बैन कर दिया, बहुत अच्छा किया, नहीं तो आपके जैसे युवा बर्बाद हो रहे थे उसी में। देखिए कुछ लोग सोच रहे होंगे बड़ी जल्दी मिटा दिए, अब वीडियो को थोड़ा बैक करो, स्क्रीन पे देखो आ जाएगा, ठीक है। वीडियो को थोड़ा सा बैक करो, जो मैंने मिटा दिया ये सब फिर से लिख जाएगा, टेंशन मत लेना, बिल्कुल नोट कर लेना वीडियो को थोड़ा पीछे करके। चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। ये आपका था क्वेश्चन नंबर कौन सा था, आ, सर वाई का मान कैसे आ गए? डिम्पल जी अभी अभी आप आई हो ना, इसलिए आपको नहीं पता कौन कहाँ से आ गया। आप पहले जाओ क्वेश्चन को शुरू से देखो, तब पता चल जाएगा कैसे क्या आया। हाँ ठीक है डिम्पल जी, वाई का मान निकालना ही नहीं था हमें, निकालना था ना। अरे वाई स्क्वायर इक्वल आठ एक्स था, एक्स का मैंने मान रख दिया, बस हो गया। ठीक है, नहीं नहीं एक घंटे नहीं, तुम पूरा टाइम गेम खेलो, ठीक है, अच्छी बात है। चलो क्वेश्चन नंबर आठवां कर लोगे कि नहीं? आठवां क्वेश्चन देखो, पढ़ो आप लोग, एनसीईआरटी बुक है आपका, कक्षा दस की एनसीईआरटी बुक है बच्चा। क्वेश्चन नंबर आठवां, एक्सरसाइज आपका है 4.3, class10, टेंथ की मैथ है, याद रखना, ठीक है। चलो क्वेश्चन देखो क्या कहता है, ध्यान से देखो, प्यार से देखो, ईमानदारी से देखो। बुक लिए हो ना, सभी के पास बुक होगी, मैं लिखूंगा नहीं सवाल। कह रहा कि एक रेलगाड़ी एक समान चाल से 360 किलोमीटर की दूरी तय करती है। एक रेलगाड़ी है जो एक समान चाल से 360 किलोमीटर की दूरी तय कर रही है। यदि यह चाल 5 किलोमीटर प्रति घंटा को, यदि यह चाल 5 किलोमीटर प्रति घंटा अधिक होती, कितना, 5 के एम पर आवर अधिक होती, तो एक घंटे का कम समय लेती, तो एक घंटे का कम समय लेती। तो पूछ रहा कि रेलगाड़ी की चाल ज्ञात कीजिए। देखो बच्चा, मैंने एक से लेके सात तक सारे सवाल करवाए हैं। आठवां सवाल आप होमवर्क करोगे, मैं नहीं बताऊंगा। अब नौवां सवाल हम हल करेंगे, ठीक है। नाइन वाला थोड़ा सा हल करने लायक है, एनसीईआरटी बुक है तो आप देखो इसमें आ, पेज नंबर है हमारी बुक में तो भाई 97, 97, ठीक है, 4.3 class10। बात समझ में आई ना अजय यादव? ठीक है, अच्छी बात है भैया, चलो आगे बढ़ें। कर लोगे ना? जल्दी बोलो यस। नहीं कर पाओगे तो टेंशन मत लेना, मैं बाद में बता दूंगा, ये चैप्टर खत्म हो जाए तो। हाँ ठीक है ना भाई साहब? अरे चैप्टर खत्म हो जाने तो, नहीं आएगा तो मैं बता दूंगा, लेकिन आप ट्राई तो करो ना, ट्राई तो करो ना भाई साहब, बाबू साहब ट्राई तो करो ना। नौ नंबर सवाल देखो, क्वेश्चन नंबर नाइन। आ, ये क्वेश्चन लिखना पड़ेगा। दो पानी के नल एक साथ साथ हौज को, सवाल सभी लोग लिखोगे, सभी बच्चे सवाल लिखो, क्योंकि ये सवाल लिखने लायक है, बहुत थोड़ा आसान नहीं है। दो पानी के नल एक दो पानी के नल एक साथ एक हौज को, एक साथ एक हौज को, दो पानी के नल हैं जो कि एक साथ साथ एक हौज को nine into three upon eight घंटे में भरते हैं। ठीक है, Preeti Verma good morning, good morning बच्चा। आप देखो भरते हैं। आगे कहता है बड़े व्यास वाले नल, जो बड़ा व्यास वाला नल है, हौज को भरने में, लिखो पहले, बड़े व्यास वाला नल हौज को भरने में, सवाल कॉपी में लिखो, किताब लियो तब भी लिखो अगर समझना है तो। सवाल जितनी बार पढ़ोगे उतनी बार इसका आंसर आपको पता चलेगा, आपके दिमाग में इसकी संबंधित चीजें आएंगी। कुछ होते हैं सवाल पढ़ते ही नहीं, कहते हैं हमारे पास तो किताब है हम काहे पढ़ें, किताब है तो किताबें लेके चाटोगे, पढ़ोगे नहीं तो आएगा नहीं। इसलिए क्वेश्चन बार बार पढ़ो, जो सवाल ना आए उसको अठारह बार पढ़ो, पक्का आ जाएगा, है ना, पक्का आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा वो। हाँ, होज का मतलब क्या होता है भैया? होज का मतलब होता है जैसे मान लो ड्रम सुने हो ना आप लोग, अरे ऐसे कोई जार है यार, कोई बड़ा सा ऐसे बर्तन है, इसी को हौज बोलते हैं। वैसे तो एक प्रकार से जिसमें भैंस गाय चारा वारा खाते हैं उसको हौज बोलते हैं, हौदी बोलते हैं, देसी भाषा में आपने हौदी सुना होगा। तो ऐसे नल है बच्चा, ऐसे ऐसे मोटा पाइप वाला एक ठी है, ये मोटका नल है, और एक ठी पतल का पाइप वाला है। ये हौज का मतलब यही, ये समझो यही क्या है, हौज है। ये समझो ये क्या है, हौज है, मतलब इसको भर रहे हैं दो नल मिलकर के। हाँ समझ गए ना। ये पहला नल है, छोटका वाला है, ये मोटका वाला है। भाई मोटका वाला ढेर सारा पानी इकट्ठा लोड देता है, समझ गए ना। ये दो नल हैं, एक मोटा है एक पतला है। तो यही है बड़े व्यास वाला नल। कह रहा है हौज को भरने में, हौज को भरने में कम व्यास वाले नल से 10 घंटे कम समय लेता है। लिखो, कम व्यास वाले नल से 10 घंटे कम समय लेता है। कितना घंटे? 10 घंटे कम समय लेता है। समझना मतलब क्या कहता है भाई, सिंपल सी बात है, अगर मोटा नल है, ज्यादा ज्यादा पानी गिराएगा तो ये टंकी जल्दी भर जाएगी। अरे हौज का मतलब एक टंकी समझ लो। लेकिन अगर आप इतना छुटका वाला नल ले लोगे, एकदम पतला सा पाइप रहेगी, दिन भर भरते रहोगे, थुल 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 गिरता रहेगा, कभी भरेगा नहीं, टाइम ज़्यादा लगेगा ना भाई, 10 घंटे ज़्यादा टाइम लगेगा इससे। लेकिन मोटका वाला खोल दोगे तो फटाफट भर जाएगा।
अरे आप लोग व्यवहारिक जीवन में भी देखे होंगे, अगर मोटी पाइप से पानी भरोगे जल्दी भर जाएगा। आगे देखो क्या कहता है, प्रत्येक नल द्वारा या फिर प्रत्येक द्वारा लिखा है किताब में, अलग से हौज को भरने में समय ज्ञात कीजिए। वही कहने का मतलब है कि प्रत्येक नल द्वारा अलग से, अलग से, अलग से मतलब कह रहा है कि छोटके नल से कितना टाइम लगेगा और मोटके नल से कितना टाइम लगेगा, दोनों को अलग अलग करना है। ठीक है ललित कुमार, अभी और देर में आओ आप, क्लास जब शुरू हुई तो जुड़े नहीं तुम, टाइम से जुड़ो ना बच्चा, शुरू से देखो आएगा समझ में, स्टार्टिंग से देखो, स्टार्टिंग से देखो आएगा, देर में जुड़ोगे नहीं आएगा। प्रत्येक नल द्वारा अलग से, अलग से हौज को, क्या लिखा है भाई, अलग से हौज को भरने में समय ज्ञात कीजिए। हौज मतलब टंकी मान लो, हौज को भरने में लगा समय ज्ञात कीजिए, ज्ञात कीजिए। देखो पहले मतलब समझो एक बार, मैं फिर से बता रहा हूं, सवाल 18 बार पढ़ो, 25 बार पढ़ो, जितना बार क्वेश्चन पढ़ोगे उतने बार चीजें आपको समझ में आएंगी, क्वेश्चन नहीं पढ़ोगे नहीं समझ में आएगा। कह रहा कि दो पानी के नल हैं, एक साथ साथ एक हौज को भरते हैं तो चौदह इंटू तीन बटा आठ घंटे का समय लेते हैं। भाई दो नल हैं, ये हौज मतलब एक टंकी, एक तगाड़ा है, कुछ भी मान लो, बल्टी मान लो, अपने घर का डिब्बा डराम मान लो, कुछ भी मान लो, ऐसे कोई बर्तन है जिसमें दो नल लग गए हैं, उनकी पाइप इसमें आके घुसी है और इनको भर रही है। ये देखो छोटका नल है पतल का, इससे थोड़ा थोड़ा पानी गिर रहा है, मोटका वाले से वहीं ढेर सारा पानी इकट्ठा गिर रहा है काफ़ी मात्रा में, और ये नल दोनों मिल करके इसको भर रहे हैं। ठीक है, इतनी कहानी समझ में आ रही ना बच्चा? तो दोनों जब मिल जाते हैं तो nine into three upon eight का टाइम लगता है। हाँ ठीक है, बात समझ में आ रहा ना? संजीव सिंह जी बिल्कुल ठीक है, अच्छी बात है। चलो दिनेश, पहले आप जो चल रहा है उसको देखो बच्चा। मिस्टर दिनेश कुमार त्रिकोणमिति पढ़ाएंगे, लेकिन पहले वहां पहुंचने दो ना, ठीक है। कह रहा बड़े व्यास वाला नल जो है वो हौज को भरने में कम व्यास वाले नल से, व्यास का मतलब यही, अरे इधर देखो, जैसे ये पाइप है, ये थोड़ा मोटी है, हाँ ये इतना मोटी है तो इसका व्यास ज़्यादा है। एक पाइप ये है, ये पतलकी वाली है तो इसका व्यास कम है। मतलब समझ गए ना तुम लोग? हाँ ये मोटी पाइप है, इसका व्यास बड़ा है, ये पतली है, इसका व्यास छोटा है, यानी ये बड़ा व्यास वाला नल है, ठीक है, ये छोटा व्यास वाला नल है। व्यास का मतलब यही होता है, ठीक है, समझ गए ना?
अब देखो, कह रहा बड़े व्यास वाला नल हौज को भरने में कम व्यास वाले नल से दस घंटे का कम समय लेता है। भाई सिंपल सी बात है, अगर बड़ा पाइप से पानी भरोगे जल्दी भर जाएगा, कम अगर छोटी सी पाइप लगा दोगे तो तुलतुलाता रहेगा, दिन पे भरेगा नहीं जल्दी ना। आगे कह रहा है प्रत्येक द्वारा अलग से हौज को भरने में लगा समय ज्ञात कीजिए। अब दोनों नल से अलग अलग ज्ञात कीजिए किससे कितना टाइम लग रहा है। चलो जल्दी से हम सवाल शुरू करते हैं। उसके पहले सभी साथी जितने जुड़े हैं जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। इस सेशन को जल्दी से लाइक करो बच्चा, ठीक है, फटाफट करो, सभी करो, जल्दी से, देर मत करो। सभी करेंगे जितने साथी जुड़े हैं, हमारे बहुत ही फेवरेट मित्र जुड़े हुए हैं आज और बहुत कुछ करने वाले हैं, ये जज्बा लेकर के आए ढेर सारा। हाँ तो मैं टंकी तगाड़ा मिटा दूं, इसको मैं साइड में लिख देता हूं चाहे, लेकिन आप लोगों ने देख लिया होगा, जाने तो मैं नहीं लिखूंगा। अभी कुछ नए नए जुड़ेंगे तो कहेंगे टंकी कहाँ है, नलका कहाँ है भैया। हाँ अभी अभी जुड़ेंगे तो वो लोग पूछेंगे अलग अलग, तो उनको मैं कुछ नहीं बताऊंगा। लिखो, देखो बड़ा नल जो है छोटे नल पे डिपेंड है, यहाँ पे ऐसा लग रहा है ना, तो आप लिखो माना छोटा नल द्वारा हौज को भरने में लगा समय, माना छोटा नल द्वारा, नल को इंग्लिश में टॉप बोलते हैं, हौज को, हौज मतलब टंकी या ड्रम कुछ भी मान लो, भरने में लगा समय, लगा समय बराबर यक्स घंटे, ठीक है। मान लो कि छोटे नल द्वारा हौज को भरने में यक्स घंटे का समय लगता है, ये मैंने माना है, ठीक है बच्चा, ओके। तब नीचे लिखो, तब छोटा वाला माना ना मैंने, बड़ा वाला आप लिखेंगे, लिखो तब बड़े नल द्वारा, बड़े नल द्वारा, बड़े नल द्वारा हौज को भरने में लगा समय बराबर यक्स माइनस दस घंटे। भाई उससे दस घंटे कम समय ले रहा ना ये, तो घटा दोगे एक्स माइनस टेन घंटे हो गया। आगे देखो क्या कहता है, कह रहा है कि दोनों नल मिलकर के nine into three upon eight घंटे में भर लेते हैं। नीचे लिखो दोनों नल द्वारा, आ, दोनों नल द्वारा, दोनों नल द्वारा साथ साथ, भाई हम रहेंगे साथ साथ ना, साथ साथ मिलकर हौज को भरने में, मिलकर हौज को भरने में लगा समय बराबर, लिख लो, लगा समय बराबर दिया है nine into three upon eight घंटे।
ये दिया ना भैया आपकी किताब में, बहुत प्यार से समझोगे तो समझ में आएगा बच्चा, वरना समझ में नहीं आने वाला, चूंकि ये सवाल बहुत बड़ा है। ठीक है, ये बताओ एकदम क्लियर दिख रहा है ना, कोई दिक्कत तो नहीं देखने में? बता देना अगर कोई दिक्कत होगी तो, ठीक है भाई। डिम्पल सिंह अभी नहीं, अभी नहीं, साइंस बाद में। हाँ अब देखो प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार लिखो, पूछता क्या है पहले ये देखो। कह रहा है कि दोनों नल अगर एक साथ खोल दिए जाते हैं तो टंकी तगाड़ा को भरने में nine into three upon eight घंटे का टाइम लगता है। तो हमने मान लिया कि मानो यक्स घंटे का टाइम लेता है छोटका नल और बड़का नल यक्स माइनस टेन घंटे का टाइम लेता है। तो अब पहले हम ये ज्ञात करेंगे कि प्रत्येक घंटे, प्रत्येक घंटे ये नल कितने भाग को भरेंगे टंकी के। जैसे नीचे दिख रहा है ना, मान लो एक टंकी है, मान लो कुछ भी है, ऐसे है ना, इसको भरा जा रहा है, तो भाई हर एक घंटे कुछ भाग तो भरेगा ना इसका, हर एक घंटे कुछ भाग भरेगा। तो हम निकालेंगे एक एक का कि प्रत्येक घंटे कौन कितना टाइम ले रहा है। इसको आप नोट कर लो तो मैं मिटा देता हूँ। नोट कर लिए, चूंकि हमारे पास कम जगह है तो मैं मिटा मिटा के लिखता रहूंगा, ठीक है। चलो मिटा देता हूं, अब जो लिखा था मैंने मिटा दिया, चूंकि हमारे पास जगह कम है। अगर आपने नहीं लिखा तो वीडियो को थोड़ा पीछे करिए, बैक करिए, आपको फिर से दिख जाएगा, टेंशन मत लेना। स्क्रीन पर टच करके वीडियो बैक कर लो, नहीं आता तो घर में बड़े लोग हैं उनसे पूछ लो कैसे बैक होता वीडियो, ठीक ना बच्चा। तो थोड़ा सा बैक करोगे तो आपको फिर से क्लियर हो जाएगा। चलो अब क्या करेंगे, लिखो लिखो एक घंटे में छोटे नल द्वारा भरा गया भाग, एक घंटे में, घंटे में छोटे नल द्वारा भरा भाग, पहले समझ लो बाद में लिखना, ठीक है। अब देखो एक घंटे में छोटा नल कितना भाग भरेगा, एक सूत्र लिख लो बेटा, यहाँ पे सूत्र लिख लो, भाग बराबर एक बटा समय, ठीक है। अगर कोई चीज भरा जा रहा है इस तरह से, कोई टंकी भर रहा है, ड्रम भर रहा है, तालाब भर रहा है, कुछ भी भर रहा है, तो अगर कहा जाए कि उसको भरने में वो दस घंटे का टाइम लेता है, दस घंटे का टाइम लेता है, तो एक घंटे में कितना भाग भरेगा भाई? मान लो दस लीटर का ड्रम है, तो एक घंटे में वो कितना भाग भरेगा, कितना लीटर भरेगा, ये चीज निकालने के लिए भाग बराबर एक बट्टा समय करोगे तो बच्चा समय यक्स था तो एक बट्टा यक्स हो जाएगा, यानी छोटा नल जो है एक घंटे में वन अपान यक्स भाग भर देगा। लिखो इसलिए एक घंटे में, ठीक है। अब लिखो इसलिए एक घंटे में बड़े नल, ठीक है, एक घंटे में बड़े नल द्वारा भरा भाग बराबर वन अपान, भाई इससे समय जो है एक्स माइनस टेन घंटे लगता था ना, कितना, एक्स माइनस टेन घंटे, ठीक है, ये हो गया। अब लिखो एक घंटे में दोनों नल द्वारा, एक घंटे में दोनों नल साथ साथ नल द्वारा भरा गया भाग बराबर, पहले से देखो दिया है nine into three upon eight, इसको सही बटा में है, मिक्स फ्रैक्शन में चेंज किया गया है ना, इसको आप फ्रैक्शन में चेंज करो, आठ नौ बहत्तर तीन पचहत्तर, ये आएगा सेवेंटी फाइव अपान एट, ठीक है, यही ना, ये तो भैया सेवेंटी फाइव अपान एट ये है, लेकिन ये क्या है, ये तो टोटल टाइम दिया गया था बच्चा, ये तो टाइम दिया गया, इसको ऐसे नहीं लिखोगे, सेवेंटी फाइव अपान जो एट है वो तो ठीक है, लेकिन ये हो जाएगा one upon seventy five upon eight. ऐसा क्यों हो जाएगा पता है? क्योंकि x को हमने वन अपान एक्स किया था, x माइनस टेन को one upon x minus ten किया था, तो ये भी तो ऐसे होगा ना। इसको फाइनल जब करोगे बच्चा तो आठ बटा पचहत्तर हो जाएगा, यानी दोनों नल साथ साथ मिलकर के उस टंकी के, उस हौज के आठ बटा पचहत्तर भाग को भर डालेंगे। जो छात्र अभी जुड़े हैं वो वीडियो को शुरू से देखें, इस लाइव सेशन को स्टार्टिंग से देखें, क्योंकि उनको समझ में नहीं आएगा, बीच से नहीं समझ में आएगा कतई, जान लो, क्योंकि मैंने काफ़ी कुछ मिटा दिया लिख लिख के, है ना बच्चा, तो बीच से नहीं समझ में आएगा। मिस्टर पंकज, सौरभ, समझ रहे हो ना, ठीक है। अब आगे लिखो प्रश्नानुसार, लिखो प्रश्नानुसार, अकॉर्डिंग टू दिस क्वेश्चन, हाँ लिखो प्रश्नानुसार। अब मैं ऊपर से मिटा दे रहा हूं फिर से, जो नहीं लिख पाए वो इसे क्या करें, लिख लें। जो नहीं लिख पाए वीडियो को पीछे करके लिखें या स्क्रीनशॉट ले लें। स्क्रीनशॉट तो लेना आप जानते हो, काफी समझदार हो, टेक्निकल हो, स्क्रीनशॉट ले लिया करो, बाद में नोट किया करो, ठीक है। अब लिखो प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार देखो क्या कहता था, कह रहा कि दोनों नल मिलकर के आठ बटा पचहत्तर भाग को भरेंगे, यानी टोटल जो नल वो हौज है ना, ये मान लो उसका आठ बटा पचहत्तर भाग है टोटल, बस उतने इतना ही पार्ट है, ये टोटल हौज की क्षमता है। क्यों? क्योंकि कह रहा था दोनों नल एक साथ मिलकर के इतने भाग को भर डालते हैं, यानी इतना है उसकी टोटल कैपेसिटी। तो क्या करोगे, दोनों नल को जोड़ दोगे जितना भाग दोनों नल भर रहे हैं। तो भैया पहले नल द्वारा जो है वन अपान यक्स भाग भरा जा रहा था, दूसरे के नल द्वारा one upon x minus ten भाग भरा जा रहा था, और टोटल भाग इसका आठ बटा पचहत्तर है। इसको हल करोगे एक समीकरण बनेगा, है ना? बात समझ में आ रहा ना भाई? डिम्पल सिंह पहले तुम यहाँ देखो जो चल रहा है, फ्री में क्लास चलती है, फ्री में क्लास चलती है, कोई पेमेंट नहीं लगता है, ठीक है। यूट्यूब पे फ्री क्लास चलती है। PVRstudy ऐप में आप जाके अगर चाहो तो प्रीमियम सर्विस ले सकते हो, PVRstudy ऐप में ले सकते हो, यूट्यूब पे फ्री है। चलो ये हो गया, आगे क्या होगा सोचो। अब इसको हमें हल करके x के मान फाइंड करने हैं। उम्मीद करते हैं आप कर लोगे, मैं छोड़ दूं क्या? नहीं, मैं बताऊंगा। चलो तिरछा गुणा करो। अरे यार तिरछा गुणा करना था ना, x माइनस टेन का वन में करो। अगर आपका बेसिक वीक है तो बता दो कमेंट करके, x माइनस टेन होगा, x का वन में करोगे बच्चा तो x होगा। नीचे इसका दोनों का आपस में गुणा करोगे, अरे यार ऐसे करे हो कि नहीं कभी, एक बटा दो धन एक बटा सात। जल्दी बोलो इसको हल कर लोगे? यस। जो जो इसको कर लेंगे बोलो यस। अगर तुम इसको कर लोगे तो तुम इसको भी कर लोगे, ठीक है। x का इसमें गुणा करोगे, x का स्क्वायर माइनस टेन एक्स, इतनी हो गई कहानी, एट अपान सेवेंटी फाइव। यहाँ एरो लगाना, दोनों जगह बराबर मत लगाना, ये बराबर है, ठीक है, ओके। ऊपर देखो जुड़ जाएगा बच्चा, x में x जोड़ोगे बेटा तो दो एक्स हो जाएगा माइनस दस, नीचे x का square upon ten x equal eight upon seventy five. मैं आगे से हट जाता हूँ, दूर भाग जाता हूँ, आप नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, चूंकि मैं मिटा दूंगा अभी तो फिर आप कंफ्यूज होगे, ठीक ना। जल्दी करो, स्क्रीनशॉट ले लो आप सभी बच्चे। जो शुरू से देख रहे हैं उनको समझ में आएगा, बीच से अगर आओगे तो इसमें कुछ पल्ले नहीं पड़ने वाला है। अगर बीच से देखोगे बेटा तो कुछ ना समझ में आएगा, एक अक्षर ना समझ में आएगा, फिर पढ़ो या ना पढ़ो। चलो अब मैं यहाँ ऊपर मिटा के आगे हल करूंगा, क्योंकि मैं हल करता जा रहा हूं फिर मिटाता जा रहा हूं दो दो लाइन, और मैं टाइम देता हूं कि आप नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो। अगर नए छात्र अभी अभी जुड़ गए मान लो अचानक धोखे से, तो वो ना समझ पाएंगे यहाँ क्या हो रहा है, इसलिए उनको शुरू से देखना पड़ेगा। रचना यादव जी मैं देख पा रहा हूँ आपका कमेंट। चलिए तिरछा गुणा करो, पचहत्तर का दो में करोगे बच्चा तो एक सौ पचास एक्स हो जाएगा बाबू, ये पचहत्तर का दस में करोगे तो सात सौ पचास हो जाएगा। ये मैंने क्रॉस मल्टीपल कर दी। एट का इसमें कर लो इक्वल करके आठ एक्स का स्क्वायर माइनस आठ दहमा अस्सी एक्स। इतना समझ में आ गया ना? आया ना इतना समझ में? नोट करते चलो। यहाँ से हमें अब यक्स की वैल्यू फाइंड करना है बच्चा, ठीक है। क्या करना है? यक्स का मान निकालना है। मैं आगे से हटाऊं, स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से।
इसको इधर ले आओ पकड़ के पूरा, इसको इधर ले जाओ, कुल मिला के हमें एक जैसे बनाना, बस इसको इधर लाओ, माइनस आठ एक्स का स्क्वायर, ये अस्सी एक्स, भाई इधर से आएगा, इधर तो चिन्ह बदल जाएंगे, प्लस है तो माइनस हो जाएगा और ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा। इसको इधर रहने दो, उधर मत भेजो। ये प्लस का 150 है और माइनस का 750 है, इक्वल जीरो कर दो, इधर से मैंने सबको इधर ले आया, ठीक है। अब अगर आप यहाँ पे ध्यान दो भाई साहब, तो यक्स वाला एक के पद है कि दो ही है? ओ 150 यक्स भी तो, तो था ना यार, ये इसको थोड़ा ढंग से लिख लो, 150 यक्स, ठीक है। नीतीश कुमार जी गुड मॉर्निंग, आप तो भाई बिहार में धूम मचाए हैं आजकल। 150 एक्स माइनस सात सौ पचास इक्वल जीरो। अब समझो, अब समझो इसमें क्या होगा। देखो ये 150 और ये जो है 80 ने दोनों जुड़ जाएगा बच्चा, तो ये आठ एक्स का स्क्वायर और धन ये 230 एक्स हो जाएगा, माइनस सात सौ पचास इक्वल शून्य। ये ठीक है ना इतना, इसमें कोई डाउट नहीं, नो डाउट। ये नीचे पीछे वाला था ये, इसको मत उसमें मिला देना, ये अलग था, ठीक ना। चलें फिर इसको मिटा दें। रचना जी बिल्कुल, कोमल सिंह, डेली सुबह आठ बजे लाइव होता है या वीडियो प्रीमियर होता है, जिनको पढ़ना है वो ईमानदारी से पढ़ते हैं। सुबह आठ बजे class PVRstudy channel number तीन पे चलती है, PVRstudy 3.0 channel पे चलती है, हर दिन चलती है। जहाँ पे आप जुड़े हैं, हो सकता है यहाँ पे आपको हर दिन ना मिले, लेकिन चैनल नंबर तीन पे रोज मिलती है। अब लिख लो, दोनों तरफ माइनस वन से गुणा करने पर तो जो माइनस है वो प्लस हो जाएगा, जो प्लस है वो माइनस हो जाएगा। दोनों तरफ माइनस वन से गुणा क्यों करेंगे, क्योंकि शुरू में माइनस है, अच्छा नहीं, इसको हम प्लस बनाते हैं, ठीक है ना बच्चा। हो गया ना इतना कहानी पूरा। अब ये बन गया आपका द्विघात का समीकरण। यहाँ से आपको x की वैल्यू फाइंड करना है, उम्मीद करते हैं आप कर लोगे। नीचे दिख रहा है तो मैं इसको आगे कर देता हूँ, चलो ठीक है, गुड। स्क्रीनशॉट लो फट से, जल्दी से, देर मत करो। हो गए। अब देखो क्या करना है, हमें आठ का गुणा करना है 750 में, तो बच्चा आठ का गुणा कर लो 750 में बेटा, आठ जीरो जीरो आठ पंचे चालीस, हासिल चार आठ सते छप्पन चार साठ। गुणा करने पर छः हजार आए और जोड़ने पर 230 आए, कोई ऐसी गिनती बताओ। चलो रेडी हो जाओ।
गुणा करने पर सिक्स थाउजेंड आए और जोड़ने पर 230 आए। क्या आए? 230 आए जोड़ने पर। कर लोगे कि नहीं? देखो इनके आप गुणनखंड करोगे और जोड़े बनाओगे, ट्राई करोगे, मैं आपको बता दे रहा हूं। अगर नहीं समझ में आएगा कमेंट करना, बाद में मैं आपको बता दूंगा कि द्विघात समीकरण कैसे हल करते हैं। द्विघात समीकरण वाला चौथा चैप्टर आपने पढ़ा होगा ना? नहीं पढ़ा क्या? स्टार्टिंग में था ना द्विघात समीकरण, बताया था ना तीसरे चौथे में, ठीक है। अब चलो तो बच्चा ये कर लोगे ना, इतना ठीक है। तो हम इसको बता दे रहे हैं आप क्या क्या करोगे। इनको गुणा करने पर 600 आए, अगर आप 200 का गुणा करो 30 में बच्चा, तो हम लिख सकते हैं आठ एक्स का स्क्वायर माइनस दो सौ तीस को हम लिख सकते हैं दो सौ धन तीस इंटू यक्स धन सात सौ पचास बराबर जीरो। अगर 200 का 30 में गुणा करोगे तो 6000 आएगा, करके देख लो। और अगर 200 को 30 में जोड़ोगे तो 230 भी आ जाएगा, आ जाएगा ना बच्चा? Jaki Kumar good morning, good morning, लेकिन बहुत देर में आ रहे हो आप, समझ में नहीं आएगा अभी, याद रखना। जो छात्र अभी अभी आए हैं स्टार्टिंग से वीडियो देखें, और जो ना समझ में आए उसे दो बार देखें, तीन बार देखें, वीडियो बैक करके देखें। और कोई बच्चा वीडियो डाउनलोड नहीं करेगा, सभी ऑनलाइन देखेंगे, जिससे उनको सारी क्लासें भी मिल सके, नहीं तो बच्चा डाउनलोड कर लोगे तो गड़बड़ है, ठीक ना भैया। चलो यहां से हमें इसमें से यक्स का मान फाइंड करना है। अब देखो आगे, ये स्क्वायर था, यहाँ पे ऊपर लिखेंगे आठ एक्स का स्क्वायर माइनस, इसमें गुणा कर लो तो बच्चा ये दो सौ यक्स हो जाएगा, अंदर कोष्टक खुल जाएगा तो पहले माइनस है तो चिन्ह चेंज हो जाएगा, तीस एक्स हो जाएगा धन सात सौ पचास बराबर जीरो। देखो मार्कर हमारा लग रहा है कुछ सूख रहा है, नीतीश कुमार को मैं ब्लॉक कर दूं, मेरा मन कर रहा है, क्योंकि ये एक का मैसेज ढकेले पड़े हैं, ठीक ना। हाँ नीतीश कुमार को मैंने सुला दिया पाँच मिनट के लिए, बेटा पाँच मिनट अब तुम कमेंट नहीं कर पाओगे, पाँच मिनट बात करना। चलो इसमें से आठ एक्स कॉमन ले लो, मार्कर में थोड़ा इंक डाल दूं यार, बहुत कम चल रहा है, रुक जाओ थोड़ा सा, जाना मत, मार्कर में साइड डाल रहा हूँ, साइड हो जाऊं मैं, देखते रहो जो लिखा गया है। चलो देखते रहो, कोई जाएगा नहीं। नीतीश कुमार पाँच मिनट कमेंट नहीं कर पाओगे, उसके बाद फिर करना, ठीक है। लेकिन एक बात जान लो, एक ही बात को बार बार मत लिखा करो, एक ही बात को बार बार मत लिखो, समझ गए ना। चलें आगे। सुशी जी एसएससी की पढ़ाई करोगे, ठीक है, अच्छी बात है। हाँ शाम को कंपटीशन की क्लास चलती है इसी चैनल पे आठ बजे, आठ बजे PVRstudy दो नंबर चैनल पे भी होती है, ठीक है। इसमें आठ एक्स कॉमन ले लोगे, हाँ ले लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। आठ एक्स अगर आप कॉमन ले लोगे तो आप देखो पच्चीस अट्ठे दो सौ होता है ना बच्चा, तो इसमें यक्स माइनस पच्चीस बचेगा। क्या बचेगा बेटा? एक्स माइनस पच्चीस बचेगा। इसमें माइनस का तीस तुम कॉमन ले सकते हो, माइनस का तीस कॉमन लोगे तो यक्स माइनस पच्चीस बचेगा बराबर जीरो। इसमें कोई दिक्कत किसी को नहीं होनी चाहिए, नो आपत्ति। हाँ चलो, जो दोनों में कॉमन है उसे एक बार लिखेंगे और जो कॉमन है ये माइनस तीस एक बार बराबर जीरो। यक्स की वैल्यू फाइंड करोगे तो एक तो पच्चीस आएगा और एक यक्स का मान तीस बटा आठ आएगा। इसे आप दशमलव में बदल लो तो तीन दशमलव तीन सात पाँच लगभग आएगा। डेसिमल में चेंज कर लो इतना आएगा ना। सुशी जी अभी आपको नंबर देंगे हम, कांटेक्ट करना, आपको शुरू से मैथमेटिक्स की सारी जो है सुविधाएँ उपलब्ध कराई जाएंगी, स्टार्टिंग से आप पढ़ पाओगे, कोई दिक्कत नहीं है, बस पाँच मिनट और रुक जाओ, ठीक है। ये हो गया ना, यानी पानी के टंकी के जो नल हैं भैया, यक्स का मान पच्चीस आ रहा है, तीन दशमलव सात पाँच आ रहा है। तो चलो मैं ट्राई करता हूँ, जहां तक मुझे लग रहा है ये उत्तर यक्स का मान थ्री पॉइंट सेवन फाइव नहीं हो सकता है। ऐसा क्यों नहीं हो सकता? देखो हमने अभी अभी देखा था स्टार्टिंग में लिखा था कि छोटे नल द्वारा टंकी को भरने में लगा समय बराबर यक्स, यक्स माना था ना बाबू, यक्स माना था ना भैया, माना था ना। अब ध्यान देना, अगर हम यक्स का मान 3.75 रख दें, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, हम यक्स का वैल्यू 3.75 रख सकते हैं और हम कह सकते हैं कि जो छोटा नल है वो टंकी को भरने में 3.75 घंटे समय लेता है, ठीक है, ये हम कह सकते हैं। लेकिन अगर बड़े नल वाला निकालेंगे तो बड़े नल का तो भैया भरने में टंकी को समय यक्स माइनस दस घंटे लगेगा, यक्स माइनस दस घंटे लगेगा ना बच्चा। तो बाबू साहब जब आप ये करोगे माइनस दस करोगे तो इसका मान जो आएगा माइनस में आएगा भाई। 3.75 से जब 10 सब्ट्रैक्ट करोगे तो जो भी आएगा माइनस आएगा ना, माइनस आएगा ना, निगेटिव आएगा ना। तो क्या करोगे पहले ये मुझे बताओ, क्या करोगे जरा सोच के बताओ, एक मिनट सोचो और फिर बताओ। देखो मैं आपको अच्छे से बता देता हूं, आप टेंशन मत लो, थोड़ा सा ध्यान दो इधर साइड में, ठीक है, ध्यान दो, मैं आपको बताता हूं। अब देखो कैसे करोगे, इधर साइड देखो, अब देखो, ठीक है, तो यानी जो भी बड़े नल वाला टाइम आएगा माइनस में आ जाएगा, माइनस में 6.25 लगभग आएगा, देख लो। तो पहले ये सोचो कि अगर टंकी को हम भरेंगे तो माइनस में टाइम तो लगेगा नहीं, माइनस में नहीं लगेगा ना भाई, टंकी को भरने में कुछ ना कुछ तो टाइम लगेगा, एक आध घंटा लगेगा, दो घंटा लगेगा, लेकिन टाइम माइनस में नहीं हो सकता है कि मान लो हम कहें आपको एक ड्रम भरो तो आप माइनस पाँच घंटे में भर दोगे, माइनस का मतलब तो एक को एक को मिनट नहीं लगा, तो ऐसा तो होगा नहीं। यानी हम जो है यक्स का मान ये नहीं ले सकते, इसको हम छोड़ देंगे, इसको नहीं ले सकते हैं। तो यक्स का मान हम 25 ले सकते हैं। तो क्या करेंगे हम, क्या लिखेंगे? देखो स्टार्टिंग में मैंने क्या लिखा था, आप लोग अपनी कॉपी देखो पीछे साइड में, ये मैंने लिख के रखा है। स्टार्टिंग में हमने क्या माना था, हमने माना था कि मानना छोटे नल द्वारा हौज को भरने में लगा समय कितना, यक्स घंटे माना था ना। तो आप लिखोगे, नीचे लिख लो, पूरी कहानी मैं नहीं लिख रहा हूं, लिखो। अतः छोटे नल द्वारा हौज को भरने में लगा समय यक्स बराबर 25 घंटे। छोटे नल द्वारा हौज को भरने में लगा समय यक्स बराबर 25 घंटे। तब बड़े नल द्वारा हौज को भरने में लगा समय यक्स माइनस दस बराबर पच्चीस माइनस दस बराबर पंद्रह घंटे। समझ में आया ना? आया ना समझ में कि नहीं? यानी जो हौज थी, मैंने स्टार्टिंग में बना के आपको दिखाया था, हौज का मतलब जान रहे हो, ये ऐसे, ठीक है, ऐसे था ना। इसमें बताया था कि दो नल आ रहे हैं, एक पतला सा नल है, हाँ, और एक मोटा नल है, ऐसे बताया था ना। दोनों नल मिल करके इसको भर रहे हैं। तो मोटा वाला नल कितना टाइम लेगा? मोटा नल भैया केवल पंद्रह घंटे में भर देगा, लेकिन पतला वाला नल भरेगा इसको तो 25 मिनट का टाइम लगेगा, यानी पतले वाले नल से समय बहुत ज़्यादा लगेगा। ये बात आपको समझ में आ गई ना? तो इस तरह से आपका class टेंथ का एनसीईआरटी मैथमेटिक्स का 4.3 का क्वेश्चन नंबर 7 और 8 9 तक खत्म हो गया। सिर्फ दो क्वेश्चन है, कल की क्लास में वो भी करवा दिया जाएगा। एक बात और याद रखना, जो छात्र बीच में नोट नहीं कर पाते हैं, हम जल्दी जल्दी से मिटा देते हैं, उनको क्या करना है, उनको एक काम करना है, वीडियो को रोक करके स्क्रीनशॉट ले लेना है। अगर उनको स्क्रीनशॉट लेना नहीं आता है, अपने घर में बड़े बुजुर्ग से पूछ लें कि मोबाइल में स्क्रीनशॉट कैसे लेते हैं। और वैसे लगभग बच्चे जानते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। स्क्रीनशॉट लेके रखे रहो, जब क्लास पढ़ा लें तो लास्ट में जा करके सब लिख लो अच्छे से ढंग से, ठीक है।
ऋषभ पांडे, एमपी पुलिस की क्लास। ऋषभ जी शाम को आठ बजे क्लास चलती है बच्चा, कंपटीशन वाली, उसमें आप पढ़ सकते हो। वो एमपी पुलिस के लिए भी है, टेट सी टेट एसएससी सबके लिए है। एक मैराथन क्लास होती है एक प्रकार से, मतलब मास्टर क्लास, ठीक है। हाँ, जो बच्चे नए नए जुड़े हैं, इस नंबर पर अपना नाम, क्लास का नाम, अपने शहर का नाम लिख के भेजेंगे तो उनको ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा class 10th के, और फिर वो पढ़ पाएंगे। नाम, क्लास एंड सिटी नेम, ये तीन चीज़ आपको ज़रूर भेजना है, ठीक है। ठीक है, बात समझ में आई ना? काहे को ब्लॉक करें भाई? ऋषभ पांडे जय हिंद जी, जय हिंद, जय हिंद, बताइए। ठीक है, बात समझ आई ना? तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में कल सुबह आठ बजे से। सभी याद रखना, हर दिन क्लास सुबह आठ बजे होती है और ये class PVRstudy channel number तीन पर अक्सर होती है। PVRstudy 3.0 पर यूट्यूब पे सर्च कर लेना लिख के, PVRstudy 3.0 लिख के सर्च करोगे मिल जाएगा। वैसे यहाँ भी क्लास होगी जहाँ आप जुड़े हो, लेकिन दोनों पे नई नई बैच चल रही है, अलग अलग चल रही, तो आप दोनों चैनल पे जरूर देखें, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी से। निवेदन है कि इस क्लास को खूब शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा साथियों में शेयर करिए, सबको शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे आएंगे तो हम और बड़ी क्लास चलाएंगे और ज़्यादा बेहतर पढ़ाएंगे, ठीक है। इसलिए आप खूब शेयर करो, अपने सभी साथियों को लेके आओ।